हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में। आज सबसे पहले तो आप सबको गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं, और आप लोगों ने जो मैसेजेस किए हैं मुझे, जो विश किया है उसके लिए धन्यवाद। तो मेरा भी कुछ बनता है आप लोगों के लिए एक return gift. Return gift as a, जैसा कि हम लोगों ने पहले भी बताया था आपको कि हम लोग एक Maths का रिवीजन बैच लाने वाले हैं। बहुत बच्चे वेट कर रहे हैं पिछले तीन चार दिन पाँच दिन से, जब से आप लोगों को पता चला है कि मैं रिवीजन बैच ला रहा हूँ, बार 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 मैसेजेस करते जा रहे हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हम क्या क्या कैसे कैसे करने वाले हैं, कौन सा बुक उसके लिए हम यूज करने वाले हैं और कैसे कैसे करने वाले हैं, ये बैच कितने दिन तक चलने वाला है, इन सब के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो देखो, ये जो बैच होगा this is not for fifty fifty, okay, मतलब पचास में पचास नंबर लाने वाला बैच नहीं है, ओके। अगर आपको कुछ भी नहीं आता है Maths में तो आप पचास नंबर इसको देखकर नहीं ला सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आप थोड़ा बहुत भी आपको Maths आती है ना, थोड़ी थोड़ी बहुत भी आती है, तो आप चालीस इजीली ले आओगे। फोर्टी मार्क्स की मेरी गारंटी है, इसी बैच से आएगा। फोर्टी मार्क्स इसी बैच से आएगा, जरूर आएगा। मैं इतना कुछ आपको करवाने वाला हूं अगले तीस दिन में, पैंतीस दिन में कि आपकी Maths I don't know पहले आपकी कैसी रही होगी। जो मैं कहते मैं कह रहा हूं आपको, अगर आप उसे फॉलो करते रहते हो ना, I can guarantee चालीस नंबर कहीं नहीं आ रहे। अगर आपने CHSL का पेपर देखा है तो आपको पता चल गया होगा Maths का लेवल प्रीवियस ईयर पैटर्न पे ही आ रहे हैं, एडवांस के आठ नौ क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आप एडवांस को नहीं छोड़ सकते, अर्थमेटिक आपको करना है। और सबसे ज्यादा जरूरी कैलकुलेशन, सिंप्लीफिकेशन पे क्वेश्चंस आ रहे हैं, कैलकुलेटिव क्वेश्चन आ रहे हैं, पेपर टफ नहीं आ रहा है, पेपर आ रहा है कैलकुलेटिव। तो कैलकुलेशन के लिए क्या चाहिए आपको? कंसेप्ट चाहिए। ट्रिक्स काम नहीं आते, फिर फिर कंसेप्ट्स काम आता है कि कैसे हम करने वाले हैं। तो आज मैं आपको वही बताऊंगा। तो अगर कोई बच्चा ऑलरेडी Maths में पैंतालीस पचास ला रहा है तो आपको यहाँ कुछ नहीं, आपका यहाँ कोई काम नहीं है, आप ऑलरेडी अच्छा कर रहे हो, आप कंटिन्यू करते रहो मॉक्स में। लेकिन अगर आपके चालीस पैंतालीस आ रहे हैं या तीस पैंतीस आ रहे हैं, चालीस नंबर से ऊपर नहीं जा रहे, तो अगले तीस क्लासेस आपके लिए सफिशिएंट होगा। सबसे पहले मैं आपको बैच के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दे दूं, बैच के बारे में इंफॉर्मेशन दूं, प्लस उससे पहले आप लोगों से एक आ, सवाल है। सवाल क्या है, एक रिक्वेस्ट है। रिक्वेस्ट ये है, एक तो सबसे पहले ना मैं चाहता हूं आप कुछ ना कुछ कमेंट करो इस, इस, इस वीडियो पे, ताकि इस वीडियो को थोड़ा सा रीच मिले, ओके। प्लस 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 मैं क्या चाहता हूं आप कमेंट करो, ये जो बैच है ना, मैं चाहता हूं उसका एक नाम आप मुझे सजेस्ट करो कि इस बैच का क्या नाम होना चाहिए। जैसे हम लोगों का जो मेन बैच चलता है उसका नाम होता है prime time 2.0, 3.0, prime time, okay. इस बैच का क्या नाम होना चाहिए, ध्यान रखना जो भी नाम डिसाइड होगा वो आने वाले दिनों में कि जब भी हम लोग रिवीजन बैच लाएंगे तो उसका नाम वही होने वाला है। तो सबसे पहले आप कमेंट करके मुझे बताओ, जो भी नाम मैं सेलेक्ट करूंगा, जो भी नाम मैं सेलेक्ट करूंगा उस नाम को मैं अपने टेलीग्राम पे भी पिन करूंगा, ठीक है, और इंस्टाग्राम पे भी पिन करूंगा, और यूट्यूब पे भी कम्युनिटी पोस्ट में भी जरूर कि आपका नाम सेलेक्ट हुआ है। प्लस मेरी तरफ से आपको कोई भी एक बुक, ठीक है, इसको गिव अवे मत समझना, this is something for you. आप आ, मैं कमेंट कर दूंगा, आप मुझे इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट कर देना, मैं आ, मेरी तरफ से कोई भी एक बुक जो आप मांगोगे, जो आपको पसंद होगी, वो बुक मैं आपको गिफ्ट कर दूंगा, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं वापस से बैच पे। सबसे पहले देखो ये जो बैच है ये गिव अवे वगैरह मत समझना, मेरे बस की नहीं है गिव अवे वगैरह, मैं गरीब आदमी हूँ, ओके। देखो इस बैच की जो टाइमिंग होगी ना वो रोज रात में 9 से 10 होगी, ठीक है। ये 9 से 10 का नहीं पता, लेकिन 9 बजे रोज आपको वीडियो डल जाएगा, Monday to Friday, Monday to Friday या फिर ट्यूसडे टू सैटरडे, आप बताना कब। अब देखो ट्यूसडे टू सैटरडे का मेन का मेन मकसद ये है कि संडे और मंडे को मैं आप लोगों को जो लाइव मॉक है उसका सॉल्यूशन करवाता हूं। तो अगर आप बोलोगे तो मैं मंडे और ट्यूसडे, मंडे से फ्राइडे या ट्यूसडे से सैटरडे, वीक में पांच दिन ये क्लासेस होंगी। एक घंटे का है ये, एक घंटे से ज्यादा ही चलेगा बिकॉज की सारे कंसेप्ट्स बताने होंगे, सब कुछ करना होगा तो लंबा चलेगा। अब देखो ये हम करने वाले कैसे हैं, तो अगर आप लोग रेगुलर मुझसे पढ़ रहे हो तो आपको पता होगा कि मेरा ना पढ़ाने का एक अलग फंडा है, ठीक है। मैं ऐसे नहीं कि मैं आपको पढ़ा देता हूं और हो गया, ठीक है। मैं चाहता हूं कि आप भी मेरे साथ पढ़ो, ओके। और उसको पढ़ने के लिए ना आपको कुछ होमवर्क करना होता है, ओके, कुछ होमवर्क करना होता है, यानी कुछ प्रैक्टिस करने होते हैं, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होती है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को एक बुक सजेस्ट करने वाला हूं जिससे क्वेश्चंस उठा के मैं इस बैच में करवाऊंगा और बचे हुए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको खुद करनी है। सेम प्राइम टाइम में भी हम यही करते हैं और यहां पे भी हम यही करने वाले हैं। देखो बुक्स जो है it's totally up to you, आप लेना चाहो या नहीं लेना चाहो, लेकिन अगर आप ये बैच देखोगे और उस बुक्स को आप अच्छे से कर लेते हो, आई कैन गारंटी कि आपका कुछ नहीं छूटेगा, ठीक है। ये कोई आ, ऐसा बुक नहीं है जो मैं बार बार रिकमेंड करता हूं, ये रिवीजन का है। अगर आपको अच्छे से याद हो, अगर कोई आप मुझे फॉलो करता है रेगुलर, तो दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेईस के मेंस में या प्री में भी रिवीजन के लिए मैंने ये बुक सजेस्ट किया था। आई गेस आपको याद आ गया होगा। बुक का नाम है बेसिकली अग्रवाल एग्जाम कार्ड का है, कॉम्पिटिटिव Maths शॉर्टकट सीक्रेट, ठीक है। इसका बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ओके, वहां से आप इस बुक को बाय कर लेना। अगर आप Website पे देखते हो तो इस बुक का प्राइस 250 के आसपास है, 250 का ये बुक है। देखो आप खरीदो नहीं खरीदो मेरे को कुछ नहीं मिलने वाला है, आप अगर ले लेते हो तो आपके रिवीजन के लिए ज्यादा अच्छा है। अब जैसे मान लो क्या करने वाले हैं हम, फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मुझे इस बुक के डिस्क्रिप्शन में जाना हो, कोई भी एक चैप्टर उठा लो, से मान के चलो मैंने यहां से उठा लिया एक परसेंटेज चैप्टर उठा लेते हैं, ठीक है। अब जैसे परसेंटेज का चैप्टर है यहाँ पे, तो परसेंटेज में आप देखोगे पहले कंसेप्ट, ट्रिक्स और ये शायद आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा, ठीक है, मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूं, ओके, या रेशियो एंड प्रोपोर्शनेट ही ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम रेशियो एंड प्रोपोर्शनेट ले, ले, ले लेते हैं तो देखो ये कैसे चलने वाला है, आपको समझ में आ जाएगा इससे। हम्म तो देखो अब जैसे रेशियो है तो इसमें अगर आप देखते हो तो इस बुक में ना टोटल थर्टीन टाइप्स दे रखे हैं। कितने टाइप्स है? तेरह टाइप्स है और एक कंसेप्ट है। तो जब हम ये चैप्टर स्टार्ट करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको रेशियो करवाऊंगा तो पहले मैं सारे कंसेप्ट्स बताऊंगा आपको, शॉर्ट ट्रिक्स या जो भी चीज है वो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद ये जो तेरह टाइप्स है ना, थर्टीन टाइप्स, हर टाइप के दो से तीन क्वेश्चंस, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश होगी कि तीस के करीब क्वेश्चंस लाने का, तो हर क्लास आप समझो कि सवा घंटे डेढ़ घंटे की होने वाली है, चालीस पचास मिनट की क्लास नहीं होगी, क्लास थोड़ी लंबी होगी। तो आप मान के चलो कि एक से सवा घंटे के करीब होगी। जैसे अगर तेरह टाइप है, थर्टीन टाइप्स है, तो छब्बीस से लेके पैंतीस क्वेश्चंस तक आएंगे, ठीक है। मतलब तीस पैंतीस क्वेश्चन या तीस क्वेश्चंस के करीब मैं आपको एक वीडियो में बताने वाला हूं। अब देखो जैसे ये तेरह टाइप्स है, तो अगर आप इस बुक में देखोगे तो इस बुक में तो अप्रॉक्स आपके पास सौ डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे। इस बुक की सबसे अच्छी बात यही है कि हर चैप्टर में ना सिर्फ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन है, ठीक है। दैट मींस कि इसका पूरा फंडामेंटल ही प्रैक्टिस के लिए है, ये बनाया ही प्रैक्टिस के लिए गया है, ओके। इसमें इससे बिगिनर्स नहीं सीख सकते, ध्यान रखना। बिगिनर्स क्यों? क्योंकि आपको ना आंसर्स भी चाहिए होता है। तो अगर आप वीडियो देख रहे हो और बुक कर रहे हो तो हो सकता है, लेकिन आप सीधा बुक उठा के नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो जैसे तेरह टाइप्स है, तो तेरह टाइप्स के मान लो मैंने दो दो क्वेश्चंस करवा दिए, बचे हुए जो तीन तीन क्वेश्चंस है ना वो आपने खुद करना है, ओके। तो इस तरीके से ना आप एक दिन में एक चैप्टर खत्म कर सकते हो। अगर कोई चैप्टर बड़ा है तो मैं आपको दो दिन का भी टाइम दे दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है। टोटल मान के चलो पच्चीस से तीस चैप्टर है, पच्चीस चैप्टर है और आपके पास पचास दिन है। अगर आप दो दिन में भी एक वीडियो देखते हो ना, या दो दिन में भी एक क्लास करते हो, तो भी आप सिलेबस को टाइमली फिनिश कर पाओगे और चालीस नंबर ले आओगे आराम से। तो मैं चाहूंगा कि इस बुक को आप बाय कर लो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से। फिर क्वेश्चन आता है कि बैच कब से स्टार्ट होगा, ये तो सर आपने बताया ही नहीं। देखो कायदे से ये बैच आप लोगों का फ्राइडे से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। फ्राइडे से मतलब पहली वीडियो आपको फ्राइडे और सैटरडे ये दो दिन मिलेगी। अब क्यों फ्राइडे सैटरडे? इन दो दिन में ना मैं आपको कैलकुलेशन और कुछ कंसेप्ट्स बताऊंगा जिस तरीके से मैं चैप्टर्स करवाता हूं। Prime Time 2.0 के जो बच्चे हैं जो पहले से देख रहे हैं उन्हें पता है मेरा क्वेश्चन करवाने का तरीका क्या है और कैसे हम कैलकुलेशन को फास्ट कर सकते हैं। तो पहली दो क्लासेस यही यहीं से हम करेंगे। देन मंडे से आप लोगों को मैं चैप्टर वाइज बुक से बता दूंगा, बाकायदा हर क्लास में मैं मैं आपको बता दूंगा कि कौन से चैप्टर से हमने क्वेश्चंस उठाए हैं, कौन कौन से चैप्टर्स हमने क्वेश्चंस उठाए हैं, मैं हर क्लास में बता दूंगा ताकि आप लोगों को रिवीजन में ज्यादा दिक्कत ना आए। तो एक्चुअली मैं बैच यानी बुक का काम मंडे से स्टार्ट होगा। तो अगर आज आप बाय कर लेते हो तो चार से पांच दिन में आपके पास बुक आ जाना है, पांच या छह दिन, ठीक है। तो आप जाके ले लेना। Website और Amazon दोनों का लिंक है। आई वुड सजेस्ट कि Website से लेना, Website पे शायद थोड़ा प्राइस सस्ता है, ओके, कम है, ओके, तो Website पे जाके लेना, ठीक है। ज्यादा मुझे भी नहीं पता क्योंकि जस्ट मैं आपको वो लिंक प्रोवाइड कर रहा हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फ्राइडे से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, ये बिल्कुल तय है।
अब रही बात बाय की, अब देखो ये जो किताब है इसका प्राइस वेबसाइट पे जब मैंने देखा था दो सौ चौबीस रुपए है, ओके, और शायद ट्वेंटी फाइव रुपीज शिपिंग चार्जेस है, ठीक है। जो मैं जहां से मैंने ऑर्डर किया मैं अपने अकॉर्डिंग बता दूं, मेरे को टू फोर्टी नाइन पड़ा है, ठीक है, और इंग्लिश का है और हिंदी का है। अगर कोई बच्चा ऐसे ही Reasoning के लिए भी करना चाहता है तो वो Reasoning का भी इनका शॉर्टकट बुक है और कॉम्बो बुक सिर्फ चार सौ इकतालीस का है, वो चाहे तो ले सकता है, बाकी it's totally up to you, ठीक है। मेरी जिम्मेदारी Maths के लिए है ताकि मैं आपको Maths फिनिश करवा पाऊं और टाइमली करवा पाऊं। एक चीज और ध्यान रखना, जो बच्चे बुक्स नहीं भी लेंगे, आपके पास ना एक बुक होनी चाहिए, आपके पास कुछ ऐसे टॉपिक्स होने चाहिए जहां से आप प्रैक्टिस करो। मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आप सिर्फ वीडियोस देखते रहते हो देखते रहते हो ना, तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। जब तक आप खुद से पेन नहीं चलाओगे कोई फायदा नहीं, ओके। बाकी हम स्टार्ट करते हैं, एक वीक फॉलो करके देखो, आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि हम कितना कुछ एक क्लास में करने वाले हैं, ठीक है। ये मंडे से फ्राइडे है, मतलब वीक में पांच दिन है, बट जरूरी नहीं है पांच दिन का मतलब ये पांच दिन है, हो सकता है कभी चार भी आए। क्यों? क्योंकि अगर चैप्टर्स बड़े हैं, चैप्टर्स में ज्यादा क्वेश्चंस है, तो ऑब्वियस सी बात है मैं भी आपको टाइम दूंगा रिवीजन का, ठीक है, मैं भी आपको टाइम दूंगा, तो उस, उसके अकॉर्डिंग चलेगा। बट मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एनी हाउ ये पंद्रह सितंबर से पहले ये सिलेबस खत्म हो जाए, मतलब ये बैच फिफ्टीन सितंबर से पहले, यानी अगले पैंतालीस दिन में मैं ये बैच फिनिश कर दूंगा। रिवीजन बैच है, आप प्रैक्टिस बैच कह सकते हो। अब मैं चाहूं तो इसको पेड में भी ला सकता था, बट मैं चाहता था कि ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस को ये फायदा मिले, ठीक है, इस बैच का फायदा ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस को मिले, ओके। और क्योंकि मैंने सीधा बुक उठा लिया है तो अब मेरे पास टाइपिंग वगैरह की ज्यादा दिक्कत नहीं है, कंटेंट इकट्ठे करने की जरूरत नहीं है, कंटेंट क्योंकि मेरे पास सीधा आ गया है, ओके। तो ये फायदा है। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग फ्राइडे से। आई होप आप लोग रेगुलर बने रहो उसे और एंड तक देखना, बहुत फायदा होगा। जो बच्चे CHSL का मेंस के लिए तैयारी करेंगे या सीजीएल के मेंस में भी ये काम आने वाला है, बहुत काम आने वाला है, ट्रस्ट मी। अगर आप इतना कर लेते हो या ये बुक सॉल्व कर लेते हो, ये वीडियो देख करना, आपको सिर्फ और सिर्फ उसके बाद मॉक लगाना पड़ेगा मेंस में और कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज करता हूं, इस सेशन को मैं यहीं पे खत्म करता हूं। मैं चाहूंगा एक बार फिर से आप लोग कुछ ना कुछ कमेंट करके जाओ। अच्छा दिन है, गुरु पूर्णिमा का दिन है, ओके, और सरस्वती माता का आशीर्वाद आप लोगों के ऊपर रहे, जल्दी से जल्दी आप लोगों को नौकरी मिले, आप लोगों का जो भी घर वालों का सपना है उसे जल्दी से जल्दी पूरा करो, मैं यही चाहता हूं आपसे, ओके। तो यही कहते हुए मैं अलविदा लेता हूं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।